Hello good morning, welcome to the coaching Abhishek coaching services YouTube channel. और आइए बात करते हैं इस वीडियो में कि आप लोगों को LOCO PILOT kaise बनना है, उसी के बारे में बात करेंगे इस पूरे वीडियो में। तो आप लोग पूरा बने रहिए इस टॉपिक पर। वैसे मैंने बहुत सारे वीडियो पहले बना चुके हूँ, तो अब आपको क्या बताएंगे कि आपके जो भी कन्फ्यूजन होते हैं कि आपसे किसी भी स्टेज में, चाहे क्वालिफिकेशन को लेकर, चाहे फॉर्म निकलने को लेकर, वैकेंसी निकलने को लेकर हो, चाहे एग्जाम पास करने को लेकर या फिर ज्वाइनिंग लेकर के, हर एक चीज़ के बारे में बताएंगे इस वीडियो में। तो इस वीडियो को 15 या 20 मिनट का होगा ये वीडियो, तो पूरा पूरा जरूर देखिएगा, आपको सारे के सारे कन्फ्यूजन दूर रहेगी। सबसे पहले देखिए आपका जो क्वालिफिकेशन है वो क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, टेंथ यानी कि मैट्रिक, टेंथ पास होना चाहिए। अब देखिए आप टेंथ के बाद क्या कर सकते हैं, टेंथ के बाद आप आईटीआई भी कर सकते हैं और डिप्लोमा भी कर सकते हैं। लेकिन जो स्टूडेंट ट्वेल्व पास, पास कर चुका है उसका सवाल होता है कि क्या हम ट्वेल्व के बाद आईटीआई या फिर डिप्लोमा कर सकते हैं या फिर नहीं कर सकते। तो बिल्कुल सीधा जवाब है कि आप बिल्कुल कर सकते हैं। मतलब कम से कम आपका टेंथ पास है, कभी भी किसी भी टाइम आप पास हैं तब आप कभी भी किसी भी टाइम आप कर सकते हैं डिप्लोमा या फिर आईटीआई। आपको हम बता दें आईटीआई और डिप्लोमा का जो सबसे मेन ट्रेड या ब्रांच होती है वो सबसे इंपॉर्टेंट है, वो आपका इलेक्ट्रिकल और इससे संबंधित जो भी सब्जेक्ट है या ब्रांच है उससे रिलेटेड जो भी चीज़ है आप करना चाहें तो कर सकते हैं। इसके बाद देखिए आपका डिप्लोमा है, उसमें भी electrical engineering, mechanical engineering, automobile engineering, ये सब चीज़ें। बस आपको करना यह है कि सिविल और कंप्यूटर सेक्टर को छोड़ करके आप कुछ भी करिए आप बन जाएंगे LOCO PILOT. आपको आईटीआई भी करना है तो 2 साल वाली आईटीआई करनी है, 1 साल वाली जो आईटीआई होती है डीजल मैकेनिक, सिर्फ उसी का मान्यता प्राप्त है। एक वीडियो में हम बता चुके हैं कि आईटीआई का वो टोटल 15 ऐसा ट्रेड कौन सा है जिससे कि आप लोग मतलब कि उसी से आप आईटीआई करेंगे तो आप LOCO PILOT बन सकते हैं, मतलब कि उस आप फॉर्म डाल सकते हैं। तो उसका मैं आपको यहाँ पे एस के स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूँ, यहाँ पे आप इसमें देख लीजिए कि आपको जो आपको सूटेबल लगे वो चीज़ आप कर सकते हैं। इसमें देखिए इलेक्ट्रिशियन है, फिटर है, इसका देखिए डीजल मैकेनिक है, electronic mechanic, electronic radio TV, ये सब चीज़ें। इसमें आपको सिविल और आईटी सेक्टर नहीं मिलेगा। एक कोपा होता है वो भी नहीं मिलेगा। एक होता है आपका मतलब आरएसी होता है, मतलब रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग, वो उससे भी आप LOCO PILOT बन सकते हैं बिल्कुल। तो आइए हम बात करते हैं आगे। आपका जो क्वालिफिकेशन है, एक तो आपका टेंथ के बाद आप आईटीआई या फिर डिप्लोमा कर सकते हैं। दूसरी जो चीज़ होती है ट्वेल्व के बाद आप क्या कर सकते हैं, ट्वेल्व के बाद आपका आईटीआई भी कर सकते हैं, डिप्लोमा भी कर सकते हैं। इसके अलावा बीटेक और बीई में भी एडमिशन ले सकते हैं, तब भी मान्यता प्राप्त है, उससे भी आप बन सकते हैं LOCO PILOT. तो ये तो आपका क्वालिफिकेशन के बारे में। अब अगला जो सवाल होता है आप लोगों का कि अप्रेंटिस जरूरी है LOCO PILOT बनने के लिए, आईटीआई के बाद अप्रेंटिस जरूरी है या फिर नहीं जरूरी है। तो आईटीआई के बाद जो अप्रेंटिस है, अप्रेंटिस एक तरह का आपका ट्रेनिंग है, आपका एक तरह का बोले कि एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है। तो आप बिल्कुल LOCO PILOT बनने के लिए अप्रेंटिस ज़रूरी नहीं है। अगर आप कर लेते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कहीं पर भी चर्चा नहीं कि आप अप्रेंटिस दीजिए या फिर नहीं दीजिए या फिर उसका कोई प्रॉफिट मिलता है, ऐसा कुछ भी बात नहीं है। आप करिए ना करिए वो आपकी मर्जी है, अगर नहीं किए तभी कोई दिक्कत नहीं आएगी।
तो ये तो रहा आपका क्वालिफिकेशन। I hope कि आपका क्वालिफिकेशन संबंधी जो भी आपके डाउट है सबके सब क्लियर हो चुके होंगे। आइए अगला जो चीज़ होती है वो होती है आपको एज को लेकर के। बहुत सारे लोग एज में बहुत सारे मतलब कन्फ्यूजन होते हैं कि कितने एज के लोग भर सकते हैं। देखिए क्या है कि 18 से लेकर के 30 साल ये जनरली है, मतलब जनरल कैटेगरी का है। जो भी स्टूडेंट जनरली आप भरेंगे 18 से लेकर के 30 साल के बीच जिसका भी उम्र होगा वो LOCO PILOT का फॉर्म भर सकते हैं। लेकिन जब आपका ओबीसी रहेगा तो ओबीसी को 3 साल की छूट मिलती है और एससी और एसटी कैटेगरी के स्टूडेंट को 5 साल की छूट मिलती है। मतलब कि अगर आपका ओबीसी है तो 18 से लेकर के 33 साल तक आप फॉर्म भर, फॉर्म भर सकते हैं। अगर आपका एससी और एसटी है तो आप 18 से लेकर के, अ, 35 साल तक आप फॉर्म डाल सकते हैं। नॉर्मली यही है। उसके अलावा फिर एक्स सर्विसमैन के लिए एज और भी ज़्यादा होती है। अब देखिए जो फिजिकल हैंडीक्राफ्टर होती है, यानी कि डी क्यू कोटा से, अ, मतलब डिसेबल कोटा से, मतलब कि जो विकलांग कैटेगरी में आते हैं, दिव्यांग कैटेगरी में आते हैं, उसके लिए LOCO PILOT में कोई जगह है या फिर नहीं है। तो उसका जो है, उसका जो विकलांगता का परसेंट है वो कितना परसेंट है, इसका जो डिसीजन है अभी आपके पास पूरी तरह से आप अगर विकलांग है, किसी एक पार्ट का आपका काम नहीं कर रहा है, अ, या फिर उसमें फॉल्ट है, तो आप LOCO PILOT तो नहीं बन सकते। लेकिन देखिए LOCO PILOT और टेक्नीशियन का फॉर्म जो है बिल्कुल साथ साथ निकलती है। आप फॉर्म को भरिए, अच्छे से पास करिए, अच्छे नंबर पर पास करिए। अगर आपका LOCO PILOT नहीं हो पाएगा, अब मान लीजिए आपके पास बस आंशिक रूप से विकलांगता है और आप मान लीजिए कि LOCO PILOT जो है मेडिकल उसमें आपको अनफिट कर दिया जाता है, तो आपका टेक्नीशियन में सिलेक्शन हो जाएगा। दोनों का एग्जाम प्रोसेस सब कुछ बिल्कुल सेम ही होता है। तो आप इसलिए आप निश्चिंत रहें कि LOCO PILOT अगर आपका नहीं हो पाएगा तो आपका टेक्नीशियन तो हो ही जाएगा, लेकिन टेक्नीशियन के लिए आपको ज़्यादा कि ज़्यादा आपको कट ऑफ चाहिए होगा। तो ये रहा आपका एज से संबंधित। अब हम जानते हैं मेडिकल और वेरिफिकेशन संबंधित। अगला जो सवाल होता है वो होता है कि वेरिफिकेशन किस तरह से होती है। बहुत सारे लोग जो होते हैं वो वेरिफिकेशन को जो है वो समझते हैं कि ये वेरिफिकेशन जो है वो है इंटरव्यू। तो बहुत सारे लोग सोचते हैं कि वो इंटरव्यू होता है क्या, तो LOCO PILOT के लिए इंटरव्यू बिल्कुल भी नहीं होता है। LOCO PILOT में इंटरव्यू नहीं होता है। और जो वेरिफिकेशन होता है, वेरिफिकेशन मतलब क्या होता है, आपने जो वहाँ पे जो सर्टिफिकेट दिया है वही सर्टिफिकेट वहाँ पे सत्यापित होती है। और सर्टिफिकेट भी ज़्यादा कुछ नहीं मांगा जाता, वहाँ पे बस आपका मैट्रिक यानी क्लास टेंथ पास करने का सर्टिफिकेट चाहिए, बस वही सर्टिफिकेट। उसका मार्कशीट भी आपको नहीं देखेगा। मार्कशीट से एक बात हमें याद आ रही है कि बहुत सारे लोगों का ये सवाल होता है कि हमारा नंबर कम है, परसेंटेज कम है, पासिंग मार्क है या फिर पासिंग मार्क्स बस थोड़ा सा ही ज़्यादा है, मेरा बस चालीस परसेंट है, पैंतीस परसेंट है, या फिर मेरा एक विषय में क्रॉस लगा हुआ है और हमने सप्लीमेंट्री से एग्जाम देकर दोबारा से मैंने इसको क्वालिफाई कर लिया है, तो क्या हमें प्रॉब्लम आ सकती है? तो इसका सीधा जवाब ये है कि आपका बस मैट्रिक पास होना ज़रूरी है, आपका परसेंटेज से मतलब नहीं है अस्सी परसेंट, पचासी परसेंट, साठ परसेंट, पचपन परसेंट। यहाँ पे बस कंपटीशन है, आप बस फॉर्म डाल सकते हैं, बस आपका मैट्रिक पास होना चाहिए। अब वैसे सवालों, वैसे स्टूडेंट का मैं डाउट क्लियर कर देता हूँ, जो स्टूडेंट जो है वो मैट्रिक में उसका एक या दो सब्जेक्ट में क्रॉस लग गया है और वो दोबारा से उस पेपर का एग्जाम दे करके वो पास कर चुके हैं, तब कोई दिक्कत नहीं है, आप फॉर्म बिल्कुल डाल सकते हैं, इसमें आप डाउट बिल्कुल भी मत रखिए। चलिए ये रहा बात। और आपका वहाँ पे जो सब बस ओनली सर्टिफिकेट ही देखता है मैट्रिक का। इसका फिर देखिए आप आईटीआई है, आईटीआई में भी मार्कशीट नहीं देखता है, बस वहाँ पे सर्टिफिकेट ही देखता है। और इसके बाद देखिए आपका अगर ओबीसी, एससी, एसटी कैटेगरी किसी भी कैटेगरी से है तो बस आपको उसका सर्टिफिकेट, एक आप जो फॉर्म भर रहे हैं उसका वो सर्टिफिकेट देखता है जो आपने फॉर्म में लगाया है, और एक सर्टिफिकेट देखता है बिल्कुल करंट का बना हुआ, और वो जो करंट बना हुआ आता है वो किससे, कौन सा सर, कौन सा जो ऑफिसर है उसको वो वेरीफाई करेगा। तो इसका जान लीजिए कि रेलवे जो है वो भारत सरकार का जॉब है, इसलिए जो भारत सरकार की जो कर्म, भारत सरकार के जो ऑफिसर होंगे उसी से सर्टिफिका सर्टिफाइड जो है सर्टिफिकेट आपका वहाँ पे चलेगा। तो इसमें देखिए भारत सरकार आपका जो ब्लॉक के अंदर में अनुमंडल होता है, अनुमंडलीय पदाधिकारी जो होते हैं वो अगर आपके सर्टिफिकेट को साइन कर दें तब चलेगा, या फिर जिला अधिकारी होते हैं या डीएम या फिर उनके प्रतिनिधि वो अगर साइन कर देंगे चलेगा। आप बहुत सारे लोग अंचल अधिकारी या फिर बीडीओ से सिग्नेचर करवा के ले जाते हैं, तो बीडीओ जो है वो स्टेट गवर्नमेंट का होता है, और अनुमंडलीय पदाधिकारी और या फिर डीएम कलेक्टर जो होते हैं वो होते हैं सेंट्रल का, तो इसलिए सेंट्रल ऑफिसर से वो चीज़ करवा के ले जाया जाता है। बस ज़्यादा सर्टिफिकेट में बस तीन से चार सर्टिफिकेट ही देखता है और ज़्यादा कुछ देखता ही नहीं है। इसलिए बहुत सारे लोग कन्फ्यूजन में ये होता है कि मार्कशीट ले जाए, एडमिट कार्ड ले जाए, ये सब कुछ नहीं, बस नॉर्मल सा होता है। वहाँ पे इंटरव्यू कुछ नहीं होता है, आपसे वहाँ पे ये नहीं पूछता आपने एग्जाम किस तरह दिया, कैसे तैयारी किया, ये सवाल बताओ वो सवाल, वहाँ पे सवाल नहीं होता, बस ओनली वेरिफिकेशन होती है, इंटरव्यू नहीं होती। बहुत सारे लोगों को लगता है कि ये इंटरव्यू होती है, इंटरव्यू नहीं होती है। अगला जो बहुत सारे डाउट होता है कि मेडिकल को लेकर के, मेडिकल कंडीशन को लेकर के, अगर आपकी आंखें बिल्कुल सही है, अभी अभी जो आप वीडियो देख रहे हैं आप बिना चश्मे के हैं, सब कुछ बिल्कुल ठीक है, तो आप टेंशन बिल्कुल मत लीजिए। मेडिकल को लेकर के टेंशन बिल्कुल नहीं रखना है। अगर आपके पास कोई फॉल्ट है भी ना तब भी टेंशन नहीं रखना है, फिर भी आपको एग्जाम की तैयारी करना है, एग्जाम देना है, मेडिकल में देखा जाएगा। अगर आपका मेडिकल अनफिट होता है तो आपका टेक्नीशियन तो मिल ही जाएगी, इसलिए आप इस रूप में तैयारी करें कि अगर हमारा मेडिकल नहीं हो पाए तो वो हो जाएगा। लेकिन बहुत सारे लोग अब मान लीजिए कि शरीर में कहीं पे टैटू टैटू करवा लिए, टैटू मतलब समझ रहे होंगे, तो या फिर एक छोटी सी उंगली कटी हुई है, या फिर किसी तरह का दाग धब्बा कुछ भी है, या फिर पैर की हड्डी टूट गई है वो फिर दोबारा से स्टील लगा के उसको जोड़ दिया गया, अभी बिल्कुल सही है। तो ऐसे स्टूडेंट जो होते हैं वो कन्फ्यूजन में रहते हैं कि मेरा हो पाएगा या फिर नहीं हो पाएगा। आप लोगों का बिल्कुल हो पाएगा, इसमें कोई डाउट नहीं है कि आपका नहीं हो पाएगा, मेडिकल अनफिट हो जाएंगे, उससे कोई मतलब नहीं है। बस वहाँ पर आंखें मेन रूप से देखी जाती है और कुछ नहीं। आपका अगर आँख सही है तो आप ये सोचिए कि आपका नाइन्टी परसेंट मेडिकल बिल्कुल फिट है, मेन आँख होती है।
चलिए ये रहा आप मतलब मेरा मतलब ये है कि हम आपको पढ़ाते हैं तो आपका पूरा डाउट क्लियर होना चाहिए, आप अभी से उसके बारे में टेंशन बिल्कुल भी मत लीजिए, ठीक है। ओके, तो ये रहा आपका मेडिकल संबंधित। इसके बाद आपका असिस्टेंट के रूप में आपकी ज्वाइनिंग होती है, उसके बाद फिर आपको जो भी हो आपका चलता है, ट्रेनिंग हो सकती है छः महीने की होती है। अब आते हैं आगे का प्रोसेस बताते हैं कि फॉर्म निकलती किस तरह से है, किस समय वैकेंसी कितनी होती है और कौन सा स्टूडेंट किस स्टेट में भर सकते हैं इसके बारे में। तो चलिए आइए हम फर्स्ट ऑफ सबसे पहले हम बात करते हैं कि वैकेंसी के बारे में बात करते हैं, इसकी वैकेंसी कब आती है। देखिए वैकेंसी भारत सरकार निकालती है और वैकेंसी को लेकर के हमारा जो एक्सपीरियंस रहा है अभी तक का, वो मैंने फील ऐसा किया है कि जैसे कि हमारे देश में सरकारें बदलती हैं, पहले कांग्रेस यानी कि यूपीए की सरकार थी, अभी एनडीए यानी कि बीजेपी की, पहले कांग्रेस की सरकार थी, अभी बीजेपी की सरकार है। दोनों के काम करने के तरीके में अंतर होता है। जब कांग्रेस की सरकार थी तो प्रत्येक साल वैकेंसी निकलती थी और अलग-अलग रेलवे भर्ती बोर्ड अलग-अलग वैकेंसी निकालते थे। जब एक समय जब ममता बनर्जी बनी थी रेल मंत्री, तो उन्होंने एक अच्छा सा नियम लगाया था कि एक पोस्ट के लिए एक ही एग्जाम होगी पूरे देश में, तो इससे सभी जगह के स्टूडेंट को एक बराबर सा मौका मिला, तो वो बहुत अच्छा काम करके गई ममता बनर्जी। और उसके बाद जब कांग्रेस की सरकार थी तो प्रत्येक साल लगभग वैकेंसी निकल ही जाती थी, लेकिन सोचे कि रेलवे में लगभग चौदह लाख कर्मचारी मतलब कि हैं और पचासी हज़ार जो कर्मचारी है वो प्रत्येक साल रिटायर होते हैं। तो जो रिटायर की जो पोस्ट हुई और भी रेलवे का जो काम बढ़ रहा है, इससे वैकेंसी खाली रह जाती है। बहुत सारे ऐसे भी काम होते हैं जो कि टेंडर पे करवाए जाते हैं, लेकिन जो जिम्मेवार काम होता है उसके लिए सरकारी मतलब सरकारी पोस्ट चाहिए ही चाहिए, एक्सपीरियंस लोग चाहिए चाहिए, जिम्मेवार लोग चाहिए ही चाहिए। तो इसलिए बहुत सारे लोगों को ये भी सवाल होता है कि रेलवे तो अब प्राइवेट हो रही है, हम वैकेंसी नहीं आएगी इसलिए हम पढ़ना ही छोड़ देते हैं। ये सब बिल्कुल अफवाह है, ये पूरी तरह से बिल्कुल भी सच नहीं। वैकेंसी जिस तरह से आती रही है वैसा ही आती रहेगी। अब हम बात करते हैं जैसे कि कांग्रेस की जब सरकार थी तो वो प्रत्येक साल वैकेंसी आती थी, लेकिन आपको पता है कि प्रत्येक साल जो है पचासी से लेकर के नब्बे हज़ार कर्मचारी रिटायर होते हैं, उतने पोस्ट खाली होती है। तो कांग्रेस जब थी तो प्रत्येक साल वो पोस्ट को भर देती थी, लेकिन जब बीजेपी सरकार आई तो इसका स्ट्रेटजी उसके मतलब कि काम करने के तरीके में तो थोड़ा सा अंतर आया। जैसे मान लीजिए कि अस्सी हज़ार पोस्ट है, मान लीजिए कि अस्सी हज़ार पोस्ट को अगर भरना है तो इसी को अगर कांग्रेस की सरकार रहती तो इसको पांच भाग में डिवाइड करती, यानी कि सोलह हज़ार, सोलह हज़ार, सोलह हज़ार करके पाँच साल में वो भर्ती करती। जब बीजेपी की सरकार आई तो दो साल तीन साल में एक साथ चालीस हज़ार पचास हज़ार वैकेंसी निकाल करके एग्जाम लेकर के सबको एक साथ भर्ती दे दी। तो दोनों में मतलब ज़्यादा कुछ अंतर हुआ नहीं। हालांकि इसी का काम करने का तरीका मुझे थोड़ा सा अच्छा लगा, क्योंकि बीजेपी जब आई जब तीन साल चार साल वैकेंसी रोक करके एक साथ जब वैकेंसी दे दिया तो इससे फ़ायदा क्या हुआ कि एक एवरेज जो स्टूडेंट था उसको भी सम, उसका भी रिजल्ट आ गया। लेकिन जब पहले से स्थिति क्या है, प्रत्येक साल जब वैकेंसी निकलेगी तो एक अच्छा स्टूडेंट जो होगा वही प्रत्येक साल फॉर्म डाल करके मतलब सीट निकाल करके ले आता था, लेकिन उससे भी ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ता था। जब वो अगर ज्वाइन नहीं करता तो वेटिंग वाला वहाँ पे कर लेता था। और जब जब दो साल, तीन साल, चार साल बीच करके जब वैकेंसी आ रही है अभी के समय में जब बीजेपी गवर्नमेंट है, तो इससे एक नुकसान ये होता है स्टूडेंट का कि जो स्टूडेंट का जो एज जो है वो तीस पार हो चुका है, तो उसके लिए बस एक या दो साल का अगर समय रहता है तो उसका मतलब टाइम बर्बाद होता है, वो फॉर्म आगे डाल ही नहीं सकते, उन लोगों का नुकसान होता है। तो फ़ायदा भी है नुकसान भी है, दोनों गवर्नमेंट का अपना फ़ायदा है अपना नुकसान है, इस तो ये बात है। तो प्लीज़ इस वीडियो को अभी कांग्रेस बीजेपी मत समझिएगा। चलिए आगे हम लोग बात करते हैं इसमें वैकेंसी अब देखिए कब निकलती है, कौन निकलता है। तो जैसे कि आपके आसपास जो स्टूडेंट तैयारी करते होंगे, आप किसी कोचिंग संस्था में जुड़े होंगे तो आपको पता चल जाते हो, लेकिन आप बहुत दूर दराज के एरिया में रहते हैं तो आपको पता नहीं चलेगा कि वैकेंसी कब आएगी, इसका फॉर्म कब निकलता है। कल एक स्टूडेंट हमसे पूछ रहे थे कि सर पहले मैं आईटीआई कर लूँ या फिर रेलवे का फॉर्म डाल दूँ। तो मैंने बोला भाई पहले आप आईटीआई कर लीजिए उसके बाद फॉर्म डालिएगा, क्योंकि फॉर्म हमेशा थोड़े ना अवेलेबल रहती है और जो स्टूडेंट दूर दराज के होते हैं उसको पता नहीं रहता कि मतलब क्या प्रोसेस होता है। आप ही लोगों को बिल्कुल सही तरीके से समझाने के लिए हम यूट्यूब पे वीडियो बनाते हैं। तो आइए हम बात करते हैं, देखिए वैकेंसी की कब निकलती है। आरआरबी रेलवे भर्ती बोर्ड का टोटल 21 वेबसाइट है, सभी पे बिल्कुल समान रूप से निकलती है। RRB C D G dot G O V dot I N पे आप जाइएगा तो, तो वहाँ से आपको वैकेंसी पता चलेगी, या फिर आरआरबी का किसी भी वेबसाइट ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको वैकेंसी बिल्कुल एक साथ देखने को मिलती है। जब फॉर्म निकलती है ये बहुत बड़े लेवल पे निकलती है, इसलिए आपको हर जगह से कहीं ना कहीं से आपको मिल ही जाएगी इसकी इन्फॉर्मेशन, या फिर आपको हमारे यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगी, हमारे व्हाट्सएप पर मिल जाएगी। तो ये रहा। तो जब फॉर्म निकलती है आरआरबी की तरफ से तो फॉर्म भरने में कम से कम एक महीने का आपको समय मिलता है। एक महीने के बीच में आपको कभी ना कभी तो पता चल ही जाएगी। फिर आप फॉर्म डालेंगे, उसका जब फॉर्म आप डाला जाएगा उसके बाद आप फिर एडमिट कार्ड आएगी, फिर आप एग्जाम देंगे। तो चलिए आइए अब हम लोग पहुंच चुके हैं यहाँ पे। रेलवे का मान लीजिए फॉर्म निकल चुका है, आप फॉर्म डाल भी दिए हैं, अब आगे का क्या प्रोसेस होता है उसके बारे में बात करते हैं। तो देखिए सबसे पहले जब वैकेंसी निकल गई, उसका फॉर्म भी आप डाल दिए, उसके बाद क्या होगा, उसके बाद आपका रेलवे लोको पायलट के बारे में हम बता रहे हैं। रेलवे लोको पायलट में देखिए तीन एग्जाम होता है, CBT 1, उसके बाद CBT 2, CBT 2 और CBT 3। तीनों में क्या अंतर है आइए समझते हैं। CBT 1 आपका जो है प्री एग्जाम हुआ, मतलब कि प्राइमरी एग्जाम हुआ, इसको बोले PT हो गया, CBT 1 PT हो गया। CBT 2 आपका मेंस हो गया। और जो स्टूडेंट टेक्नीशियन और लोको पायलट का वैकेंसी बिल्कुल साथ साथ निकलती है, दोनों का सेम एग्जाम होता है, तो CBT 1 और CBT 2 दोनों स्टूडेंट के लिए होती है। जो स्टूडेंट लोको पायलट बनना चाहते हैं उसके लिए क्या होता है, उसके लिए एक तीसरा भी टेस्ट होता है जिसको बोलते हैं CBT 3। इसी का दूसरा नाम साइको टेस्ट है, जो कि CBT का मतलब क्या हो, C for computer, B for based, T for test, computer based test मतलब आपका जो टेस्ट होगा वो कंप्यूटर पर होगा, ऑनलाइन टेस्ट होगा। पहले के ज़माने में ये पेपर और पेन पे होती थी।
तो देखिए अब हम बात करते हैं CBT 1 का। यह एक क्वालिफाइंग टेस्ट है। क्वालिफाइंग इसका इसलिए नाम है क्योंकि CBT 1 में आप चाहे 75 में, ये 75 नंबर की होती है, 75 में आप 75 नंबर ही क्यों ना ला दें, आपको इसमें बस क्वालिफाई माना जाएगा, इसका जो नंबर है वो मेरिट में नहीं जुड़ेगा। तो इसलिए CBT 1 को बोलता है क्वालिफाइंग। अब क्वालिफाइंग का एक नंबर दिया हुआ है, जैसे कि 40%, अ, मतलब कि वही 40-42% के आसपास रहती है, मतलब कि रेलवे की तरफ से क्वालिफाइंग मार्क दे दिया गया है। अब आपको क्या करना है, आपको जो नंबर है मैक्सिमम से मैक्सिमम लाना है। आपको अगर 70 से 75 नंबर आ जाती है CBT 1 में तो सोचिए कि आपका निकल जाएगा। CBT 1 का जो है 75 नंबर का एग्जाम होता है, 75 नंबर का, इसका आप मतलब 75% निकालिए कितना होता है, अ, लगभग में 50 से 60 के बीच अगर आपका नंबर आता है CBT 1 में तो आपका 100% हो जाएगा। 60 प्लस होती है तो 200% आपका हो जाएगा रिजल्ट। देखिए CBT 1 है, CBT 1, CBT 1 में देखिए कौन कौन सब्जेक्ट पूछता है। सबसे पहले देखिए मैथ और रीजनिंग आपका 50% क्वेश्चन पूछ लिया, 75 का 50% निकाल लिए, 40 से 45 जो क्वेश्चन होता है वो आपका, वो आपका पूछता है किसमें से, मैथ और रीजनिंग में से। और मैथ रीजनिंग के बाद आपका साइंस है, इसमें लगभग 25 क्वेश्चन पूछता है, मतलब 20 मैथ, 20 रीजनिंग और 25 साइंस हो गया टोटल 65। और बच गया 10 नंबर, 10 नंबर आपका करंट अफेयर्स और जे जी के क्वेश्चन पूछेगा। तो ये रहा आपका CBT 1। अब देखिए CBT 2 में दो पेपर होती है। CBT 2 में देखिए आपका दो पेपर होता है, पार्ट ए और part B. CBT 2 का पार्ट ए क्या होता है, CBT और पार्ट बी क्या होता है। CBT 2 का पार्ट बी जो होता है आपका ट्रेड टेस्ट होता है। मान लीजिए आपने फीटर से ITI किया या फिर मैकेनिकल से डिप्लोमा किया या फिर बीटेक किया, तो क्या होता है वहाँ पे जो अब ट्रेड टेस्ट होता है वो ITI के अनुसार होता है, DGET का जो सिलेबस होता है उसके अनुसार होता है। तो ट्रेड टेस्ट अब सोचिए मैकेनिकल इंजीनियरिंग का वहाँ पे कोई ऑप्शन ही नहीं मिलेगा, तो वहाँ पे मैकेनिकल ग्रुप होती है। वो स्टूडेंट जो है RAC का फॉर्म, मतलब कि सोचा कि चलो हम मान लिया कि हम मैकेनिकल इंजीनियरिंग से इंजीनियरिंग बीटेक करके बैठे हैं और हमको LOCO PILOT का फॉर्म दोबारा से फिर हमको फॉर्म CBT 1 exam जब पास करेंगे तो आपको CBT 2 का फॉर्म दोबारा से भरना पड़ेगा। तो इसमें क्या होगा कि इसमें ये होगा कि, कि आपको वहाँ पे ट्रेड को सिलेक्शन का आपको 4-5 ऑप्शन मिल जाएगा कि आप फीटर सेलेक्ट करेंगे या फिर डीजल मैकेनिक सेलेक्ट करेंगे या फिर आप, अ, ऑटोमोबाइल सेलेक्ट करेंगे या फिर जो भी आप RAC select करना चाहें तो वो कर सकते हैं। जो इलेक्ट्रिकल ग्रुप में होंगे उसके लिए भी ऑप्शन होगा, इलेक्ट्रिशियन का, वायरमैन का, अ, और भी ऑप्शन मिलेगा, RAC का ऑप्शन मिल सकता है या फिर PCM का ऑप्शन मिलेगा। तो उसमें से कोई भी एक टॉपिक आपको सेलेक्ट करना है। जैसे हमने फीटर सेलेक्ट किया तो हमको फीटर से ही क्वेश्चन पूछेगा, हमने अगर इलेक्ट्रीशियन सेलेक्ट किया तो हमको इलेक्ट्रीशियन से ही 75 क्वेश्चन पूछेगा। मतलब DGET का जो 2 साल का सिलेबस होता है उसमें सारे क्वेश्चन आते हैं ब्रांच पेपर के रूप में। तो उस वो जो 75 जो क्वेश्चन होते हैं उसमें बस क्वालिफाइंग नंबर लाना होता है सभी स्टूडेंट को 35%, 35% नंबर आप ला लिए आफ्टर नॉर्मलाइजेशन तो आपका मतलब क्वालिफाई हो जाएंगे, ट्रेड टेस्ट आप पास हो जाएंगे। इसका जो सबसे इंपॉर्टेंट जो टेस्ट होता है CBT 2 का पार्ट ए, पार्ट ए में आपका 100 क्वेश्चन पूछता है और इसका देखिए कुछ इस तरह से 25 मैथ, 25 रीजनिंग और 40 बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग। अब देखिए बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग एक तरह से सोचिए कि बहुत बड़ा सब्जेक्ट है एक आईटीआई आईटीआई के स्टूडेंट के लिए, जो स्टूडेंट आईटीआई करके जाते हैं उसके लिए बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग वही एकमात्र कारण बनता है जिसको जो उसका रिजल्ट नहीं दिवाता है, और बाकी का तो सब सही है। तो आपको बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग से आपको 40 क्वेश्चन पूछता है, यानी कि 50, 40, 90 और 10 क्वेश्चन आपका मतलब जीके और करंट अफेयर्स में से पूछ ले। जीके क्वेश्चन बिल्कुल भी नहीं पूछता, मतलब 4 से 5 क्वेश्चन ही आता है। जीके मतलब होता है history, geography, economics, political science, basic GK, game GK, ये सब में से। और करंट अफेयर्स में से 5 से 7 क्वेश्चन पूछ ही लेता है। बस जीके तो पूरी तरह से हटा ही दिया गया। मेन आपका है science, math, reasoning, basic science and engineering. तो आप I hope कि आपको ये भी समझ गया। सीबीटी टू को हमने मेंस क्यों कहा था इसको आप समझ लीजिए। सीबीटी टू में आपका जो है जो पार्ट ए है उसमें आप जितना भी अच्छा नंबर लाइएगा वो आपका मेरिट तैयार करेगा। वो आपका मेरिट, जैसे मान लीजिए सीबीटी टू का पार्ट ए में हमने 75 नंबर लाया और कोई स्टूडेंट 70 नंबर लाया है तो 70 नंबर वाले से पहले मेरा ना होगा। जबकि सीबीटी वन का part A, CBT one में क्या होता था, अगर हमने 75 में 75 ला दिया है और कोई स्टूडेंट 75 में 70 लाया है तो दोनों का वैल्यू बिल्कुल बराबर, वो भी क्वालिफाई है, हम भी क्वालिफाई हैं, समझ गए। ओके, आइए अब हम सीबीटी थ्री की बात करते हैं, साइको टेस्ट होती है। अब देखिए साइको टेस्ट के बारे में एक चीज़ ये है कि मैं आपको गाइडेंस करता हूँ। 2014 में हम साइको टेस्ट दिए थे, 2018 में हम साइको टेस्ट दिए। तो साइको टेस्ट के बारे में हमारा ये मानना ये है कि साइको टेस्ट के बारे में आप सोचिए बिल्कुल मत, अभी से बिल्कुल मत सोचिए। जब आप सी बी टी वन और C B T two पास हो जाइएगा तो आप साइको टेस्ट की तैयारी करिए। ये बस सिर्फ और सिर्फ 7 दिन यानी कि 7 डेज का क्लास होता है, ओनली 7 दिन, कोई भी स्टूडेंट कभी भी कहीं से भी कर सकता है और ये 7 दिन में ही साइको टेस्ट करता है। अगर मान लीजिए कि अब बहुत सारे स्टूडेंट ये सोचते हैं कि हम अभी से ही तैयारी करेंगे साइको टेस्ट का, तो आप कन्फ्यूजन में रहिएगा, आपका वहाँ पे माइंड बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होता है। साइको टेस्ट मतलब ये सोचिए आपका माइंड का जो साइको टेस्ट का मतलब ये होता है कि आपका जो माइंड है वो कम समय में सही डिसीजन कैसे लेता है, बस इसी का टेस्ट होता है, वो फिगर के माध्यम से वो ले लेता है। तो बस जिस समय आप बिल्कुल फ्री रहें, सी बी टी वन पास है, सी बी टी टू पास है, बिल्कुल फ्री है, कहीं पर भी कोई भी चक्कर नहीं है, बस आप सी बी टी थ्री की तैयारी करें साइको टेस्ट का। बस उसमें बस 5 टाइप का टेस्ट होता है, 7 दिन का क्लास है, कहीं से भी आप क्लास कर सकते हैं, सभी टीचर लगभग सेम ही बताते हैं और इसमें बस 42% नंबर आपका लाना है। लेकिन आप अगर अभी से तैयारी करेंगे तो आपके मन में बहुत सारे कन्फ्यूजन भर जाएगी और जब आप साइको टेस्ट देंगे तो हो सकता है आपका रिजल्ट नहीं हो। लेकिन हमारा ये मानना है, हम दो बार दिए हैं साइको टेस्ट, चौदह में भी, अट्ठारह में भी, दोनों में हम पास किए हैं। तो वहाँ पे हम यही फील किए कि जब साइको टेस्ट आ जाए बस सात दिन ही पढ़ना, बिल्कुल कॉन्सेंट्रेट हो गए, बस केंद्रित करके फोकस करके, और वहीं से आपका साइको टेस्ट निकल जाएगा। आप ये मत सोचिए साइको में कि हमको हंड्रेड में हंड्रेड नंबर लाना है, हमको बस ये पचास से साठ परसेंट नंबर आ जाए, बस उतना ही। बिल्कुल सेफ बैटिंग करनी है, जैसे टेस्ट क्रिकेट में होती है उस तरह करना है। आप अगर इसको सुपर ओवर बना दीजिएगा C B T one C B T two की तरह तो आप बिल्कुल फेल हो जाएगा। इसमें अगर आप गलती ज़्यादा किए तो आपका रिजल्ट नहीं आएगा। तो सी बी टी थ्री के बारे में आपको अभी से बिल्कुल मत सोच, जब आपका रिजल्ट निकल जाएगा तब आपको सोचना है। इसका मैंने आपको मनोवैज्ञानिक कारण भी बता दिया, वैसे आपकी मर्जी। चलिए ये रहा आपका साइको टेस्ट। साइको टेस्ट अब देखिए मेरिट कैसे बनती है। अब देखिए सी बी टी टू में, सी बी टी टू का पार्ट ए में, पार्ट बी नहीं, पार्ट ए में जो एक सौ नंबर वाला था उसमें आपने जितना भी नंबर लाया उसका निकालेगा आपका सत्तर परसेंट। जैसे मान लिया हमने अस्सी नंबर लाया, अस्सी का सत्तर परसेंट निकाले, आठ सत्तर छप्पन, यानी कि छप्पन नंबर वहाँ से निकालेगा। और सी बी टी थ्री में हमने मान लीजिए कि ला दिए साठ परसेंट नंबर, इसमें से निकालेगा तीस परसेंट, छः अठारह, यानी छप्पन और अठारह कितना हुआ, आठ छः चौदह, चौहत्तर नंबर। मेरा मेरिट कितना हुआ, चौहत्तर नंबर। किसी स्टूडेंट का होगा छिहत्तर, किसी का पचहत्तर, किसी का तिहत्तर, किसी का सत्तर, किसी का बहत्तर, किसी का पॉइंट में होगा। तो उस अनुसार यहाँ से मेरिट तैयार होता है। मेरिट में क्या होता है, सी बी टी टू का पार्ट ए का सत्तर परसेंट, सी बी टी थ्री का तीस परसेंट जितना आपने अचीव किया उसमें से निकाल के दोनों को ऐड करके दोनों का मेरिट तैयार होता है इस तरह से। तो ये तरह आपका मेरिट, आपका अगर मेरिट तैयार हो गया उसके बाद फिर आपका होता है वेरिफिकेशन, फिर होता है आपका मेडिकल, उसका फिर आपको ट्रेनिंग में छः महीना का आपको ट्रेनिंग मिल जाएगी। लेकिन जब देखिए सी बी टी थ्री पास होने के बाद मेडिकल के बाद आपको कितने समय के बाद बुलाया जा सकता है, तो देखिए भारत में लिमिटेड संख्या में ट्रेनिंग सेंटर होते हैं, LOCO PILOT को बिल्कुल प्रॉपर रूप से ट्रेनिंग करवाया जाता है एक एक स्टूडेंट को, इसलिए वहाँ पे टाइम लग सकती है। आपका छः महीने से लेकर के दो साल या फिर तीन साल का भी समय लग सकता है। जैसे ही ट्रेनिंग सेंटर खाली होगी आपके मेरिट के अनुसार आपको बुला लिया जाएगा, और जब ट्रेनिंग जैसे ही खत्म होगी आपको जो जहाँ पे आपको पोस्टिंग होना है, जोन, ये सब चीज़ आपको मिल जाएगी, जोन या फिर लॉबी आपको मिल जाएगी, आप अपने चॉइस के अनुसार ले सकते हैं। अब एक डाउट और भी रहता है स्टूडेंट का, मान लीजिए आप हैं महाराष्ट्र के और आप चाहते हैं कि हम जो फॉर्म भरे वो गुवाहाटी में भरे या फिर जम्मू कश्मीर में भरे या फिर उत्तर प्रदेश के लखनऊ में भरे या फिर दिल्ली में भरे या मुंबई में, कहीं भी आप भर, ये जो फॉर्म होती है ये आप ऑल इंडिया निकलती है। ऑल इंडिया के सभी स्टूडेंट का सभी जगह फॉर्म भरने का अधिकार है, आप कहीं से भी फॉर्म डाल सकते हैं। आप देखे होंगे आप अपने नज़दीकी स्टेशन में जाइए और आप देखिए फिफ्टी परसेंट ज़्यादा जो कर्मचारी वो bihar से ही आते हैं। तो ये ऐसा क्यों हो पाए? क्यों जबकि बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है कि हम अगर गुजरात से हैं तो हम गुजरात में ही फॉर्म डाल सकते हैं। बहुत सारे लोगों को लगता है कि हम राजस्थान से हैं तो राजस्थान में ही फॉर्म डाल सकते हैं। जहाँ पे जागरूकता नहीं है, जहाँ के स्टूडेंट ज़्यादा दूसरे स्टूडेंट से नहीं मिलते जुलते हैं, या फिर जहाँ पे इस तरह का जो जॉब है वो ट्रेंडिंग में नहीं रहता है, वहाँ के स्टूडेंट ऐसा सोचते हैं। तो आप ऐसा बिल्कुल मत सोचिए, आप ऑल इंडिया में कहीं भी फॉर्म डाल सकते हैं, कहीं भी पास कर सकते हैं। एक मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि bihar से बहुत सारे स्टूडेंट टॉप पे चल रहे हैं, bihar यूपी के स्टूडेंट, तो वो सोचते हैं कि चलो मेरा अच्छा तैयारी है तो हम जाते हैं महाराष्ट्र।
गुजरात, राजस्थान या फिर पश्चिम बंगाल, वहाँ पे जाकर हम रिजल्ट निकालते हैं। अब जो स्टूडेंट महाराष्ट्र के होते हैं, गुजरात के होते हैं, वो लोग सोचते हैं कि चलो bihar के सारे लोग तो हमारे इधर आ रहे हैं, तो bihar में तो सीट खाली है, हम आते हैं bihar में। तो ये ट्रिक भी काम करता है, लेकिन अब ज़्यादा काम नहीं करता क्योंकि ऑनलाइन तैयारी होती है, कहीं का भी स्टूडेंट कहीं से भी तैयारी कर लेता है। चलिए ये रही बात। अब हम बात करते हैं तैयारी इसकी कैसे की जाए। देखिए तैयारी इसकी कैसे की जाए, आप हमारा ऑनलाइन कोचिंग ज्वाइन कीजिए, इसमें हम आपको देंगे master notes और video coaching दोनों का अभी अभी का जो प्राइस है वो 2500 की आ रही है। आपको 2500 का कोर्स खरीदना हमारे से, हम आपको देंगे master notes और smart video coaching. Master notes, हाँ, जैसा कि आपको पता है कि हमारा कोचिंग बहुत दिन से चल रहा है और हम दो बार इसको निकाल भी चुके हैं, तो हम अपने आइडिया के अनुसार, हम अपने मेथड से हमने सभी टॉपिक का master notes लिखा और आपको वही master notes पढ़ना है। तो उस वो सब master notes आपको सीओडी में मिलती है, कैश ऑन डिलीवरी में। बस आपको अपना एड्रेस और ईमेल आईडी हमें व्हाट्सएप पे भेजना है। हमारा व्हाट्सएप नंबर कुछ इस तरह से है, 8406891116। आपके पास अगर कोई डाउट हो तब भी आप हमसे इस नंबर पे पूछ सकते हैं। बिल्कुल, तो ये रहा आपका तरीका। और बाद बाकी की चीज़ें आप हमें इस पे फ़ोन करके पूछ लीजिए या फिर हमें व्हाट्सएप करके पूछ लीजिए। बस आपको master notes और smart video coaching लेना है, घर बैठे तैयारी करनी है। अगर आपकी आईटीआई कंप्लीट हो चुकी है तो आपका तैयारी 3 से 6 महीने के अंदर होगी। अगर आपकी आईटीआई या फिर डिप्लोमा या फिर बीटेक चल रहा है तो आपका जैसे जैसे कोर्स चलेगा उस अनुसार आपकी तैयारी होगी। मा-, smart video coaching में master notes में से 90% क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, उस अनुसार हमने इसको लिखा है। और smart video coaching में आपका अगर जीरो तैयारी है तब भी आप smart video coaching में सीख सकते हैं, क्योंकि उस कोचिंग को कभी भी किसी भी टाइम किया जा सकता है, उस वीडियो को कभी भी किसी भी टाइम जितना मन उतना बार देख सकते हैं। और उसमें जो हम तरीका बताएं बस 1.5 से 2 घंटे के अंदर में एक चैप्टर आपका कंप्लीट होगा। मैथ से स्टार्टिंग होगी, रीजनिंग, साइंस, सभी सब्जेक्ट का आपको नोट्स मिलेगी, सभी सब्जेक्ट का video coaching मिलेगी। Thank you so much इस वीडियो को देखने के लिए। प्लीज़ इस वीडियो को वैसे स्टूडेंट के साथ शेयर करें जो कि LOCO PILOT बनना चाहते हैं, और चैनल पर पहली बार आए थे तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thank you so much.